दिल्ली के आउटर नॉर्थ जिले के शाहबाद डेरी थाना इलाके में बीती गुरुवार देर रात युवक की चाकू से गोदकर निर्मम हत्या। परिवार का आरोप, घर से बुलाकर दिया हत्या की वारदात को अंजाम। राजधानी दिल्ली में अपराध थमने का नाम नहीं ले रहा है। आए दिन चोरी, लूटपाट और हत्या जैसी आपराधिक घटनाएं आम होती जा रही है। ताजा मामला बाहरी उत्तरी दिल्ली के शाहबाद डेरी थाना इलाके के अंतर्गत आने वाले जैन कॉलोनी में सामने आया है, जहां करीबन 8 से 10 की संख्या में आए युवकों ने एक युवक की चाकू से गोदकर निर्मम हत्या कर दी। यह पूरा मामला गुरुवार की देर रात का बताया जा रहा है। मृतक युवक की पहचान प्रिंस के रूप में हुई है, जो जैन कॉलोनी का ही रहने वाला था। परिजनों द्वारा मिली जानकारी के अनुसार प्रिंस घर से दूध लेने के लिए पास के ही दुकान में गया था, जिसके बाद कुछ युवकों ने उसे बुलाया और घर से कुछ दूरी पर चाकुओं से गोदकर उसकी हत्या कर दी। परिवार वाले प्रिंस को लेकर हॉस्पिटल पहुंचे, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। परिजनों का आरोप है कि पास में ही रहने वाले कुछ लड़कों ने अपने अन्य साथियों के साथ मिलकर हत्या की इस वारदात को अंजाम दिया है। मृतक के पिता की माने तो युवकों ने चाकुओं से करीब 30 से 35 बार वार कर मौत के घाट उतार दिया। मृतक के पिता की माने तो आरोपी युवकों का प्रिंस से पहले भी किसी बात को लेकर झगड़ा हुआ था।
ये अपने बेटे को दूध लेने भेजा था दस बजे। उसके यार दोस्तों ने उसको बुला लिया सुनसान जगह पे, उस पर चक्कू से वार कर दिए। कॉलोनी के किसी बंदे ने बताया कि, कि तुम्हारा लड़का ऐसे ऐसे वहाँ जख्मी पड़ा हुआ है। तीस पैंतीस चक्कू बताए हैं। पहले भी झगड़ा हुआ था इनका। सर पे ईंट से वार कर रखा है और चाकू।
बहरहाल दिल दहला देने वाले इस वारदात के बाद से ही आसपास के लोगों में दहशत का माहौल बना हुआ है। वहीं पुलिस टीम भी मौके पर पहुंची और आगे की तफ्तीश में जुट गई है। दिल्ली से अपने सहयोगी फिरोज हसन के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट, HamWatan TV.